नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आशीष कुमार और आप देख रहे हैं newsmindia। साथियों, कल्पना कीजिए कि आप रांची शहर में हैं और किसी अपार्टमेंट में आग लग जाती है। इसके बाद क्या होता है? मान लीजिए कि वो आग बहुत भीषण है, कई फ्लोर पे आग फैल गई। इसके बाद आपने अक्सर देखा होगा कि जहाँ पर आग लगती है वहाँ पर अलग-अलग सरकारी दफ्तर से लोग आते हैं, फायर डिपार्टमेंट के लोग आते हैं ये चेक करने के लिए कि उस अपार्टमेंट में फायर सेफ्टी इक्विपमेंट सही जगह पर है या नहीं, क्या-क्या सेफ्टी अलर्ट का सिस्टम है वहाँ पर और क्या-क्या सेफ्टी इक्विपमेंट्स वहाँ पे मौजूद है। बिजली विभाग के लोग आते हैं ये देखने के लिए कि कहीं शॉर्ट सर्किट तो नहीं हुई यहाँ पे, या यहाँ पर जो वायरिंग है वो किस तरह की वायरिंग है, उसमें कुछ फॉल्ट तो नहीं है। और फिर है हमारे यहाँ की पुलिस। अगर कोई प्राकृतिक आपदा न हो तो उसके लिए हर हादसा या दुर्घटना एक अपराध है जिसमें किसी न किसी को सज़ा ज़रूर होनी चाहिए, किसी को जेल ज़रूर भेजा जाना चाहिए। लेकिन अब आप कल्पना कीजिए कि ये जो आग है वो आपके आसपास के जगह में न लगी हो और वो लगी हो लोकतंत्र के मंदिर में, यानी झारखंड में जो असेंबली है उसमें आग लगती है तो क्या होता है? सच ये है, कुछ नहीं होता है। न पुलिस कुछ करती है, न बिजली विभाग कुछ करता है, न फायर डिपार्टमेंट कुछ करता है, कोई कुछ भी नहीं करता। अब ख़ास बात क्या है ये देखिए, ये नई बिल्डिंग जो बताया जा रहा था कि पूरे देश में सबसे आधुनिक और सबसे बेहतरीन असेंबली की नई बिल्डिंग बन रही है, पेपरलेस असेंबली बन रही है। यहाँ पर हर तरह के नए इंतजाम किए गए हैं सुरक्षा के, और इवन जो लाइटिंग है वो सोलर लाइटिंग है, इस तरह की बहुत आधुनिक व्यवस्था की गई है। प्रधानमंत्री इसका उद्घाटन करते हैं 12 सितंबर को। 10 दिसंबर को इसको शुरू करना था काम इस असेंबली को, लेकिन 6 दिन पहले 4 दिसंबर को यहाँ आग लग जाती है। आग कहाँ पे लगती है? वेस्ट विंग में, यानी वो जगह जहाँ पर कि अपोजिशन के बैठने की जगह होती है और प्रेस की दीर्घा होती है। और अब खास बात जानिए क्या है, यहाँ अपोजिशन की जगह किनको बैठना है? अब बीजेपी को। ये असेंबली किसने बनवाई थी? बीजेपी ने। आग लग गई और बीजेपी ने आज तक कोई भी ऐसी मांग नहीं की कि इसकी जांच की जाए कि आग कैसे लगी। 4 दिसंबर को आग लगती है उस बिल्डिंग में जिसका प्रधानमंत्री उद्घाटन करते हैं। 2-3 महीने पहले पीएमओ का बहुत स्ट्रिक्ट प्रोसीजर होता है कि इस तरह के पेपर्स जवाब जमा करेंगे फायर डिपार्टमेंट के, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट के, भवन निर्माण के, कि हर तरह से ओके है, तभी प्रधानमंत्री आते हैं उद्घाटन करने।
तो ज़ाहिर है कि ये सारे जो प्रोसेस थे वो किए गए और कुछ गलत ढंग से किया गया, क्योंकि चार दिसंबर को यहाँ आग लग गई। तो ये साफ है कि कुछ न कुछ कमी थी वहाँ पे। लेकिन आज तक चार दिसंबर की ये घटना है और अब जनवरी बीतने को है, आज तक इस मामले में एक भी FIR नहीं हुआ। कोई भी पार्टी इस FIR को लेकर के संजीदा नहीं है। मुझे याद है कि जब इस आग लगने की घटना की खबर आई थी तो जेएमएम की तरफ से सुप्रियो भट्टाचार्य ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। उसमें उन्होंने कहा था कि एक साजिश हुई है। उनतीस तारीख को जब नई असेंबली का काम शुरू होना था तो उसके दो दिन पहले उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था। मैंने उनसे यही एक सवाल पूछा था कि सर आप बताइए कि जो आग लगी थी उसके बारे में आपने उसमें कहा था कि साजिश हुई है, सिर्फ इसी एक विषय पर आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई थी, तो अब आपका क्या कहना है, जांच होगी इसकी? तब उन्होंने कहा था कि ये प्रीमेच्योर क्वेश्चन है और जब सरकार आएगी तो देखेगी। ये बात थी 27 दिसंबर की और इस घटना को हो गए दो हफ्ते से ज़्यादा। तो बिल्कुल साफ है ये, आप इसको समझ सकते हैं कि किस तरह से एक सरकार जाती है, दूसरी सरकार आती है, लेकिन एक व्यवस्था है जो कि अपनी जगह पर पूरी तरह से इंटैक्ट रहती है। ये नेता, अफसर, ठेकेदार के गठजोड़ की व्यवस्था है जिसने झारखंड को देश के सभी राज्यों में करप्शन के मामले में तीसरे नंबर पर पहुंचाया है। और जाहिर है इस व्यवस्था में आज भी कोई कमी नहीं आई है। इसीलिए न जो सरकार में आया है वो इसकी जांच की बात कर रहे हैं, जो अब विपक्ष में गए हैं वो इसकी जांच की बात कर रहे हैं, कोई नहीं कर रहा। और एक इंटरेस्टिंग बात क्या है वो समझिए, ये जो भवन है एक प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर ने बनाया। भवन निर्माण भवन निर्माण विभाग ने इसकी जांच की। अब कोई एक ऑफिसर नहीं, तीन ऑफिसर, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर की जांच है, सुपरिंटेंडिंग इंजीनियर की जांच है, चीफ इंजीनियर की जांच है। उन सभी ने जांच में रिपोर्ट दिया और क्या पाया कि भवन जो निर्माण हुआ वो बिल्कुल सही तरह से हुआ। सवाल अगर सब कुछ सही था तो फिर आग लगी कैसे? तो इस सवाल का जवाब भवन निर्माण विभाग के अधिकारियों के पास नहीं है। इसके बाद इसकी जांच का जिम्मा दिया गया अब पुलिस मुख्यालय को। आप दोस्तों याद करके देखिए, क्या आपने कभी सुना है कि पुलिस मुख्यालय ने किसी मामले की जांच की है? आपने सुना होगा कि ये थाना जांच करती है, एसीबी जांच करता है। अब यह हमारे यहाँ पुलिस मुख्यालय जांच कर रहा है। अब इसकी रिपोर्ट आएगी तब पता चलेगा कि इस मामले में आगे क्या था। खास बात यह है कि भवन निर्माण विभाग ने कह दिया कि हम हैंडओवर नहीं लेंगे, बिजली विभाग की रिपोर्ट आएगी, फायर डिपार्टमेंट की रिपोर्ट आएगी, उसका अध्ययन होगा, एफएसएल की जांच चल रही है, उसका देखा जाएगा। तो अभी भी काम पुरानी विधानसभा में चल रहा है।
अब गौर करने वाली बात यह है कि विधानसभा के सचिव ने राज्य के चीफ सेक्रेटरी को एक खत लिखा था। उसमें उन्होंने कहा था कि इस अग्निकांड की जो जा, जो आग लगी थी इसकी जांच होनी चाहिए और ख़ास तौर से ये देखा जाना चाहिए कि यहाँ पर सेफ्टी अलर्ट्स के क्या मेजर्स थे और ये भी कि यहाँ पे इक्विपमेंट्स कहाँ कहाँ रखे गए थे। अब उस खत को लिखे गए अभी कई दिन हो गया और इस तरह की कोई बात सामने नहीं आई कि इसमें आगे क्या हुआ। तो जैसे धूमिल ने कभी कहा था कि बस सच्चे मतभेद के अभाव में लोग उछल उछल कर कुर्सियाँ बदल रहे हैं। तो जनता जब एक सरकार को चुनती है, नई सरकार को लाती है, तो बहुत उम्मीद से एक बेहतर शासन की उम्मीद वो बदलाव करती है। लेकिन क्या ये जो सरकार है वो जनता की भावनाओं को पूरा करने में सक्षम है? ये असेंबली की आग इसका एक इम्तहान होगा। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।